ऑक्सीजन प्लांट की ऑनलाइन स्टडी में आप सभी का स्वागत है। नमस्कार, मेरा नाम अमरेश है और हम लोग इस वीडियो में PSA oxygen plant के बारे में पढ़ेंगे। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। Where do we get this oxygen from, यानी कि हमें ऑक्सीजन कहाँ से मिलती है। तो जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं, हवा यानी कि एयर पर्यावरण में हर जगह जो है उपस्थित है, विद्यमान है। जो हवा हमारी हर जगह पर्यावरण में उपलब्ध है उसमें नाइट्रोजन 78%, ऑक्सीजन 21%, कार्बन 0.04% और अन्य गैसें जिसमें मुख्यतया आर्गन होती है 0.96% तक होती है। हमारे जो ऑक्सीजन जनरेटर्स यानी कि ऑक्सीजन के प्लांट्स होते हैं वो कौन-कौन से प्रकार के होते हैं? तो जो हमारे ऑक्सीजन प्लांट होते हैं उनको शुद्धता के आधार पर दो तरह से बांटा गया है। पहला है ऐसे प्लांट्स जिसमें शुद्धता 99% से ज़्यादा मिलती है, दूसरा है हमारा 90 से 95% की शुद्धता वाले प्लांट्स। तो जो हमारा प्लांट्स क्रायोजेनिक प्लांट्स होते हैं इसमें हमारा 99% से अधिक शुद्धता की ऑक्सीजन हमें प्राप्त होती है। जो क्रायोजेनिक प्लांट्स होते हैं ये बहुत बड़े प्लांट होते हैं और इसमें जो है इसको बनाने में बहुत लागत लगती है। किसी भी प्लांट को इसको इस्टेब्लिश करने में जहाँ पे लगाना है काफ़ी ज़्यादा जो है इसमें लागत लगती है। लेकिन इसका फ़ायदा ये होता है, ये जो है हमें जो ऑक्सीजन देता है वो हमें लिक्विड के रूप में भी देता है और गैस के रूप में भी देता है। ये बड़े प्लांट्स होते हैं। हम लोग बेसिकली PSA plant के बारे में पढ़ेंगे जिसकी शुद्धता कितनी होती है, 90 से 95%। इसमें तीन तरह के प्लांट होते हैं, एक होता है पीएसए, दूसरा होता है बीपीएसए, तीसरा होता है कंसेंट्रेटर्स। तो कंसेंट्रेटर्स छोटे जो है एक प्लांट की तरह होते हैं, एक व्यक्ति के लिए पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन बनाते हैं। इसको जो है किसी सप्लाई के लिए नहीं बल्कि छोटी जगह में एक या दो व्यक्तियों के लिए इसको हम प्रयोग कर सकते हैं। जो हमारा बीपीएसए होता है vacuum pressure swing adsorption plant, ये PSA plant की तरह ही होता है, लेकिन इसमें वैक्यूम प्रणाली का प्रयोग करके जो इंटेक प्रेशर है उसको कम किया जाता है। जो हमारा स्टैंडर्ड लेआउट होता है यानी कि जो PSA plant में कौन-कौन से पार्ट होते हैं उसके बारे में जानते हैं। तो किसी भी PSA plant में हमारा कंप्रेसर लगा होता है। जो कंप्रेसर होता है उसका काम ये होता है हवा को कंप्रेस करना, यानी कि हवा को दबाना। दबाने से क्या होगा, उसका जो है प्रेशर बढ़ जाता है। इसके बाद हमारा एयर ड्रायर लगा होता है। जैसा कि नाम से पता चल रहा है, ड्राई करना मतलब सुखाना, एयर ड्रायर मतलब हवा को सुखाना। तो हवा में जो मॉइस्चर या अन्य जो नमियां होती हैं उसको दूर करता है और उसको सुखाता है। आगे जो इसमें पार्ट लगा होता है वो होता है फिल्ट्रेशन। इसमें तरह तरह के फिल्टर लगे होते हैं, जैसे कि ऑयल फिल्टर हो गया, डस्ट फिल्टर हो गया, मतलब डस्ट को हटा देता है। ऑयल फिल्टर में अगर मान लीजिए हवा के साथ कुछ ऑयल के पार्टिकल आ गए तो उनको भी ये हटा देता है।
इसके बाद होता है एयर रिसीवर टैंक, यानी कि ऐसा टैंक होता है जिसके अंदर हमारी हवा जो हमने जो है यहाँ इन्वायरमेंट से ली है, वो जो है हवा हम इस टैंक में स्टोर करते हैं सारी उसमें से अशुद्धियाँ निकालने के बाद। इसके बाद हमारा जो है ये PSA plant होता है, मतलब यहाँ पे दो टैंक होते हैं जिसके अंदर जियोलाइट मटेरियल भरा रहता है और यहाँ से हमें ऑक्सीजन प्राप्त होती है और ऑक्सीजन को बाद में हम लोग जो है ऑक्सीजन टैंक में स्टोर कर लेते हैं। यहाँ से हम लोग ऑक्सीजन सिलेंडर भी भर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ से डायरेक्ट सप्लाई भी हम लोग अस्पताल आदि में दे देते हैं। तो ये हमारा स्टैंडर्ड लेआउट होता है, एक नॉर्मल लेआउट होता है किसी भी PSA plant का। अब इसकी वर्किंग कैसी होती है? एयर इनपुट यानी कि इन्वायरमेंट से हवा जो है, PSA plant की सबसे अच्छी खासियत क्या है कि इसमें रॉ मटेरियल जो है उसको कहीं से खरीदना नहीं है, सीधे पर्यावरण से जो है हम एयर जो है वो सीधे रॉ मटेरियल के रूप में प्रयोग करते हैं। वो कंप्रेसर में जाता है। कंप्रेसर मतलब ऐसी मशीन जो उसको कंप्रेस कर रही है, उसका प्रेशर बढ़ाती है। तो ये इस जो है नॉर्मली सात से साढ़े सात या कई बार हम लोग दस बार तक इसका जो है कंप्रेशन करते हैं एयर का। इसके बाद एयर ड्रॉयर में वो जो है हवा जाती है, एयर ड्रॉयर में जाती है। एयर ड्रॉयर जो है उसको क्लीन करता है और ड्राई करता है, सुखाता है। इसके बाद वो जो है हमारा O2 जनरेटिंग प्लांट्स में जाता है, यानी कि ऑक्सीजन वाले प्लांट में जाता है जहाँ पे ऑक्सीजन बनती है। उसके बाद हमारा ये ऑक्सीजन टैंक में जाता है। उसके बाद ऑक्सीजन कंप्रेसर का हम लोग कई बार प्रयोग करते हैं। जैसे जो ऑक्सीजन हमने बनाई उसका प्रेशर कम होता है, उसको स्टोर कर देते हैं। तो उसको स्टोर करने के लिए हमें हाई प्रेशर उसको मेंटेन करना पड़ता है। उसको प्रेशर बढ़ाने के लिए हम लोग ऑक्सीजन कंप्रेसर का प्रयोग करते हैं। उसके बाद उसको जो है मैनिफोल्ड चार्जिंग ऑफ सिलेंडर, उसके बाद हम लोग आगे उसको या तो सिलेंडर चार्ज करने में प्रयोग करते हैं या उसको हम लोग जैसे अस्पताल आदि में डायरेक्ट पाइपलाइन लगा के सप्लाई दे देते हैं। आगे है जो हमारा PSA plant होता है, यानी कि जो ऑक्सीजन प्लांट में मेन पार्ट होता है वो कैसे काम करता है। तो जो हमारा एयर टैंक है वहाँ से एयर जो है ये हमारा जैसे यहाँ पे दो टावर ऐसे टैंक टाइप के लगे होंगे जिसके अंदर क्या भरा रहेगा, जियोलाइट मटेरियल। अब जियोलाइट की खासियत क्या होती है, और यहाँ पे सोलेनाइड वाल्व लगे रहते हैं। अब जियोलाइट की खासियत ये होती है कि इसमें जो जब हम लोग इसके अंदर से हवा को गुजारते हैं तो इसके अंदर से जब हवा जाएगी तो ऑक्सीजन के कण को यह जाने देता है और नाइट्रोजन के कण को यह अवशोषित कर लेता है, सोख लेता है। उसके पीछे कारण ये होता है कि जो ना, नाइट्रोजन के छोटे-छोटे कण होते हैं, पार्टिकल होते हैं, उनका जो व्यास होता है वो ऑक्सीजन की अपेक्षा ज़्यादा होता है, तो वो जो है उसमें फंस जाते हैं फिल्टर में और ऑक्सीजन जो है वो आगे जो है चला जाता है, जिसको हम लोग ऑक्सीजन टैंक में स्टोर कर लेते हैं। लेकिन जो यहाँ पे जियोलाइट मटेरियल लगा हुआ है उसकी भी एक क्षमता होती है कि मतलब इतना जो है, जैसे मान लीजिए उसके अंदर से एयर गुजार रहे हैं गुजार रहे हैं, कुछ समय बाद ऐसा होगा कि उसके जो छिद्र होंगे सब में नाइट्रोजन जो है पूरी जम जाएगी, पूरी नाइट्रोजन उसके अंदर भर जाएगी। तो जब नाइट्रोजन भर जाएगी तो वो फिल्टर फिर एयर ऑक्सीजन उसके अंदर से पास नहीं होगी, वो चोक हो जाएगा। तो ऐसी स्थिति में क्या होता है कि जैसे ही ये फिल्टर जो है पूरी तरह से बंद होने वाला होता है, उसी समय यहाँ पे एयर सप्लाई बंद हो जाती है और एयर सप्लाई यहाँ से दूसरे वाले टावर में जाने लगती है। दूसरे वाले टावर में भी वही प्रक्रिया होती है कि ऑक्सीजन के अणु जो है यहाँ से जाके फिर ऑक्सीजन टैंक में जाते हैं, नाइट्रोजन के अणु इसमें जो है वो इसमें वापस ब्लॉक होने लगते हैं। जब ये प्रक्रिया होने लगती है दूसरे टैंक में, तो पहले टैंक में क्या होता है, जो हमारा नाइट्रोजन के अणु इसमें अणु जो है छोटे-छोटे पार्टिकल जो इसमें फंसे रहते हैं, उसको यहाँ से लाके हम लोग उसको इन्वायरमेंट में छोड़ देते हैं और यह फिल्टर वापस जो है खाली हो जाता है। फिर उसी दौरान जब फिल्टर टू भर जाता है तो वापस फिल्टर वन में जो है एयर जाने लगती है। तो ये प्रक्रिया हमारी लगातार चलती रहती है, इसीलिए इसमें स्विंग शब्द का आता है। स्विंग का मतलब होता है एक जगह से दूसरी जगह स्विंग करना। तो कभी टावर वन ऑन होता है, कभी टावर टू ऑन होता है। इस तरह ये जो हमारा ऑक्सीजन प्लांट होता है ये काम करता है। PSA plant होता है, इसमें जो है हम लोग कौन-कौन से एब्जॉर्बेंट मटेरियल का प्रयोग करते हैं, तो इसमें हम लोग जियोलाइट, एक्टिवेट, एक्टिवेटेड कार्बन या मॉलिक्यूलर सीव का प्रयोग करते हैं, पर ज़्यादातर हम लोग जो है जियोलाइट का प्रयोग करते हैं। जो हमारा PSA plant होता है उसका क्या-क्या प्रयोग होता है, तो ये हमारा फैब्रिकेशन, कटिंग आदि में प्रयोग किया जाता है, फूड पैकेजिंग में, हेल्थ केयर इंडस्ट्री में और वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट में जो हमारा ऑक्सीजन होता है इसका प्रयोग किया जाता है। स्टोरेज ऑफ ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का स्टोरेज कहाँ कहाँ होता है, तो ऑक्सीजन को स्टोर करने के लिए हम लोग पोर्टेबल सिलेंडर्स का प्रयोग करते हैं। जैसा कि आप यहाँ चित्र में देख सकते हैं, इस तरह के सिलेंडर्स का प्रयोग करते हैं। जो लिक्विड में हम ऑक्सीजन प्राप्त करते हैं उसके लिए दूसरी तरह का इस तरह का सिलेंडर होता है। इसके अलावा हम लोग बड़े-बड़े ऑक्सीजन टैंक का भी प्रयोग ऑक्सीजन को स्टोर करने के लिए करते हैं। कलर कोडिंग मतलब जो ऑक्सीजन सिलेंडर होते हैं ज़्यादातर आप लोगों ने देखा होगा ब्लैक रंग से रंगे होते हैं। इसके अलावा यहाँ पे विभिन्न प्रकार की जो गैसें होती हैं उनके सिलेंडर किस किस रंग के लिए उनको कोड दिया गया है, उसी कोड में जो है उनको रखा जाता है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ ऑक्सीजन। जैसे बहुत सारे अस्पताल में क्या होता है, बहुत सारे सिलेंडर जो है, जैसे वहाँ पे मान लीजिए PSA plant नहीं लगा है, वहाँ पे ऑक्सीजन नहीं बन रही है, तो बाहर से सिलेंडर आता है और सिलेंडर आके वहाँ पे खाली हो जाता है और वहीं पे खाली करते हैं और यहाँ से सीधे सप्लाई जो है हॉस्पिटल में जाती है। पूरे हॉस्पिटल में पाइपलाइन जो है लगाई रखते हैं, वहाँ से हॉस्पिटल में डायरेक्ट सप्लाई जाती है। क्योंकि एक एक सिलेंडर एक एक मरीज के पास लगाना जो है संभव नहीं है, इसलिए एक स्टोर रूम बनाया जाता है जहाँ से पूरे अस्पताल में सप्लाई दी जाती है। और जहाँ पे PSA plant लगे होते हैं वहाँ से डायरेक्ट PSA plant से जो है हम लोग सप्लाई अस्पताल में देते हैं।
तो ये जो है अलग अलग दिखाया गया है कैसे डिस्ट्रीब्यूशन जो है हम लोग करते हैं। ये जो है यहाँ पे चित्र में देख सकते हैं आप, येलो येलो लाइन यहाँ पे आई हुई है, तो ये हमारा ऑक्सीजन की लाइन जो है यहाँ पे दिखाई गई है। पाइप लाइन जो है हम PSA plant से डायरेक्ट जोड़ते हैं। Transportation of oxygen cylinder, oxygen cylinder को जो है हम ट्रांसपोर्ट करते हैं ट्रकों के माध्यम से या फिर हमारे बड़े बड़े टैंकर होते हैं उनके माध्यम से जो है हम लोग इसको जो है ट्रांसपोर्ट करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह ले जाते हैं। ऑक्सीजन की के लिए क्या क्या सेफ्टी हमें अपनानी चाहिए, तो सबसे पहली बात है किसी भी ऑक्सीजन जो है खुद से नहीं जलता है, लेकिन ऑक्सीजन किसी भी चीज़ के जलने में सहायक होता है, क्योंकि ऑक्सीजन नहीं रहेगी तो कोई भी चीज़ जलेगी नहीं। तो यहाँ पे जो आपके पास ऑक्सीजन है बहुत कंप्रेस्ड ऑक्सीजन है और हाई प्रेशर पे है और ऊपर से पूरी हंड्रेड परसेंट ऑक्सीजन रहती है, लगभग नब्बे परसेंट से ऊपर। तो कहीं पे भी अगर स्पार्क मिला तो आग लगने की बहुत ज़्यादा संभावना रहती है, इसलिए ट्रांसपोर्टेशन आदि में बहुत ज़्यादा हमको सावधानी बरतनी चाहिए। और जैसे हम कोई भी प्लांट पीएसए जो है चालू कर रहे हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा जितने भी कनेक्शन है सबको चेक कर लेना चाहिए, कोई लूज है कि नहीं है, लूज नहीं होने चाहिए। और कहीं पे भी जैसे जलने वाली ज्वलनशील चीज़ें हैं वहाँ पे आसपास नहीं होनी चाहिए, सिगरेट आदि का सेवन नहीं करना चाहिए, सारे इलेक्ट्रिक कनेक्शन आदि चेक करना चाहिए, स्पार्किंग आदि का कोई समस्या वहाँ पे नहीं होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें जो है हमें पीएसए प्लांट में ध्यान रखनी होती हैं। ये एक पीएसए प्लांट है जिसका फ़ोटो यहाँ चित्र में दिखाया गया है। तो इस तरह अलग अलग कंपनियाँ बहुत सारी बनाती हैं प्लांट पीएसए वाले, और इनको अलग अलग कंपनियों का जो अरेंजमेंट होता है वो अलग अलग होता है। तो आशा करता हूँ कि मेरा जो ये वीडियो है आपको इसमें पीएसए प्लांट के बारे में थोड़ा सा समझने में सहायता मिली होगी। धन्यवाद।